वाहे कुर्ची का खालसा वाहे कुर्ची की फत्य गूरू प्यारी साथ संगजी गूरू नानक सहमाराजी ने सच्यार होंदा जो दूसरा तरीका बियान किता है वो इस परकार है चुपए चुपना हुवई जे लाए रहा लिवतार चुपए दा मतलब हुंदा है चुप रहन देनाल हुन चुप रहन दा जड़ा सुबन दा है और जबान देनाल है क्योंके बोल दी जबान है जड़ों मनुख अपनी गाल दूसरे नू दसना चौंदा है ते उ जबान दा सहारा लेंदा है जबान बोल दी है ते जेड़ी गाल मनुख कहनी चौंदा है अगले नू समझ विच आ जान दी है हुन जे जबान बांद हो जाए चौप हो जाए ते मनुख अपनी गाल दूसरे तक अपनी प्रवार तक अपनी तियां पुता तक अपने सजना तक किमें पचाएगा सारा वरतारा किमें दा हुएगा जे सारी दुनिया चौप हो जाए कि ये साच्चा के महराज केंदे चौप रहन दे नाल मनुख सचयारा हो जन्दा है कि चोपदा सबंद जुबान दे नाल है जाँ चोपदा सबंद किसे होर दे नाल है मनुख को जो गुरु सहब कोई होर संकेत सानु दे के समझा रहे हन तु बोलना है जुबान दे नाल पर की बोलना है ओ तेनु मैं दसांगा मैं तेनु जबान बंद करना वासते नहीं केंदा पर जो तु बोलदा है ओ ओ दे बोलन दे विच तबदीली ले ओंदेली केंदा है क्योंके ओ तबदीली ओंदे नाल समझो तेरी जबान चुपो गई ओन बोलना की है गुरु सहब बानी विच केंदेने बाबा, बोलें पत हुए, हे बाबा, ओ बोल अपनी जबान दे विच्चों बोल, जिन्नानू बोलन दे नाल तेरी संसार विच इज्जत हुए, मान परतिष्टा तेरी दुनिया विच वाद जाए, दुनिया दे लोग तेरे सतकार कर, इज्जत दे मान दें, ओ बोल तूँ अपनी जबान दे विच्चों बोल, जिन्नान बोलन दे नाल संसार विच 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 वि असी कई वार टोड़ी राग विच पंचम पिता दा ही हुकम पड़या हुए गया रसना गुण गोपाल नित गाईन है रसना तेनू गुणा देख जानने परमात्मा दे गुण गौण दे लई एस सरीर दे ना लाया गया पर तू एस जबान दे नाल परमात्मा दे गुण से लीजगा खूर रसना ia horस Fahrenheit विच चोज तमाशियां दे विच परदार्थां दे चसकें दे विच खच तोई पहई है घुर्यव अमरदास महाराद बस औरे लिजण पैवार तुशाने सुने ने जदों महाराज केंदे रसना है बिच्छ तून ना बनारा सराच रही टेर पियास ना जाए पियास ना जाए खूर्त कित है जिच्चर हरस पल्य ना पाई हुङ उन्ना चिर्टक तेरी त्रिप्ति नहीं होनी जिन्ना चिर्टक तुं एस जुबान दे नाल हरस का तुं चक है साथ। जदों तक तूं हरी दे नाम दा रस इस जबान दे नल चक दा नहीं है एक प्रमात्मा दी बुली मिठी है ते जेड़ी जबान दे नल प्रमात्मा दे गुन गाये जाने ने वो जबान भी मिठास परी होनी चाहिए दिये शैद नालों मिठी होनी चाहिए दिये एक पतनी बाबा फरीद सहबान देखो लाके बाबा फरीद सहबान नो अपने पती नो वस करन्दा तरीका पुछ दिया बाबा फरीद सहबान किंदी है कमन सो अखर, कमन गोना, कमन सो जहवा, कमन सो मनिया मन्त, कमन सो वेसो होंकरीं, जित वस आवेकंत केंदे मैं केड़ा अक्षरिस जुबान तो बोलां केड़े गोन अपनी जिंदगी विच तार्न करां जिनना दिनाल मेरा पती जड़ायों मेरे वास विच चाजाए तो मैं कई वार दुनिया विच वेखदां अपने पती नू वास करन वास ते और ता जड़िया ने जादू त्रीके अपनोंदियाने के साड़ा पती जेड़ा उसाड़े वास विच चाजाए तिपर बाबा फ्रीश से बान केंदे निमन सु अखर खावन गोन जिहवा मनिया मन्त एत पैने वेश कर तावस आवीकंत केंदे हे पैन जे तूं अपने पती नू वास विच करना चौन न आना अपने विच निमरता लेकिया अपनी जबान तो मिठे बोल बोल पती दी उस्तत वास ते तेनू निमरता अपने विच लिए उनी पैनी है तेनू मुठास अपनी जबान दे विच लिए उनी पैनी है तूं इन अगुना करके अपने पती नू अपने वास विच कर सकती हैं सो गुरु से बांदा केंदा पाव है चुप अपनी जबान नूँ चुप कर करा ले जबान नूँ चुप करांदा मतल्ब की है के जबान तेरी जीड़ी है वो कदी कौड़े बोल ना बोले जे जबान चुप ओ गई तेरा अंदर चुप न होया तेरी अंदर ली जबान चल दी रही तेरी अंदर ली जबान बोल दी रही ते बारी जबान नूँ बांद करनदा की मतल्ब है गुरू से बान एक बड़े बड़े पखंड ते चोट की तीकेंदे चुप न होवाई जे लाए रहा लिवतार जे बंदा नरंतर लगातार बगल समधी लाके बैठ जाए मून नी हो जाए कोई बोले ना जबान तो जे कोई बलावे उन्हों जवाव ना दवे बंदा अक्खा मीट के कन्ना विच मुंद्रा पाके बैठा रवे इतना कुछ करन दे बावजूद वी ओदे अंदर दे जेडे संकल्प ते विकल्प चल दे पैने उखत्म नी हो ने गया अंदर दे जड़े विकल्पने अंदर दी जड़े चलरी गल्त विचार है उस विचार नूं कon्ट्रोल विच करना है जेडे विकार अंदर पढधूपा आ रहे हन उन्हां विकारानूं कंट्रॉल विच करना है रहाज ही संतोख पैदा अपने विच करना है निमरता अपने विच लएके होनी है आपने विच मिठा बोलन दी पामना मिठा बोलन दी जाचल सिखनी है इना गुनादे करके ही तू सच्यारा हो सकता है तीसरे नुकते देबारे अपने अगे चाल की विचार करांगे वाहिगुर्ची का खालसा वाहिगुर्ची की फत्य